नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे latest release Bollywood movie Ganapath की, जिसका पार्ट वन रिलीज हुआ है। अर्थात इसका एक फ्रेंचाइजी जो है वो बनने जा रही है, जिसमें इस हीरो की अगली कहानियाँ और उसका राइज कैसे होता है, कैसे वो अपना जो मुकाम है उसको हासिल करता है, ये सारी चीज़ें जो है दिखाई जाएगी। लेकिन सच माने तो दोस्तों, ये फिल्म की फीडबैक मिलने के बाद, इसका रिव्यू सुनने के बाद अगर कोई प्रोड्यूसर खड़ा हो जाए और इसको बनाना चाहे तो मैं सैल्यूट करता हूँ उनको। उनको सच में बॉलीवुड से प्यार है कि वो ऐसे ट्रैश मूवी इन फ्यूचर भी बनाने की कोशिश करेंगे। सच मानिए तो दोस्तों, this is a very big budgeted film, क्योंकि साई फाई ये सारी चीज़ें जो भी मतलब दावा किया जा रहा था कि इस फिल्म के अंदर में आपको देखने के लिए मिलेंगे, उसको बनाने में तो डेफिनेटली खर्चा हुआ होगा। वीएफएक्स के ऊपर तो काफ़ी अच्छा खर्चा इन लोगों ने किया है, लेकिन वही वीएफएक्स इतना बुरा तरीके से इनके ऊपर बैकफायर हुआ है, क्योंकि कहानी में ना वो दम है, कहानी में ना वो मतलब वो जज्बा है कि आपको दर्शकों को ये एंगेज कर पाए। यहाँ पे कहानी दोस्तों जो दिखाई जा रही है एक अलग ही दुनिया की है, जिस दुनिया में सिर्फ दो तरीके के लोग रहते हैं, एक होता है अमीर और दूसरा होता है गरीब, और बाकी कोई भी कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता है। सिर्फ इन दोनों की लाइफ है और ये दोनों लाइफ के बीच में एक बड़ा सा दीवार है, और जो दीवार के एक तरफ जो है रहते हैं वो बहुत ही रिच है, इसको सिल्वर सिटी के नाम से जाना जाता है। वहाँ पे लोग अय्याश है, वहाँ पे लोग मतलब महंगी गाड़ियाँ चढ़ते हैं, रात को पार्टी करते हैं और उसके बाद लेट नाइट पार्टीज में घर के अंदर में दस बारह लड़कियां लेके पूरा मतलब उनका जो इंतज़ाम हो जाता है। अब दोस्तों दूसरी तरफ का जो लाइफ है, उस लाइफ में लोग भूख से तड़प रहे हैं, लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे कोई कुछ काम धंधा भी कर रहा है, कोई मेहनत कर रहा है, ऐसा भी नहीं दिखता है। सिर्फ वो लोग तड़प रहे हैं खाने के लिए, आ, मतलब काम के लिए, रोजगार के लिए, सब चीज़ों के लिए वो तड़प से, they are starving basically. तो ये दोनों तरीके का लाइफ है और इसके बीच में आ, मतलब बीच का जो एक है आ, अटक गया है एक बंदा जिसका नाम है यहाँ पे गुड्डू, और वो बंदा जो है वो है तो बेसिकली ये दूसरी दुनिया से, मतलब जो गरीबों की दुनिया से, लेकिन उसका कुछ मतलब वो तो यहाँ पे नहीं बताएंगे, उस कारण से वो चला जाता है उस दुनिया में। तो दोनों दुनिया में ही वो जीता है और फाइनली उसको एक दुनिया को चूज करना पड़ता है और उसकी ही कहानी है बेसिकली। तो उसकी जर्नी जो है वही दिखाई जाएगी। अब आ, दोस्तों इसमें मुख्य किरदार आप जो जानते हो कि Tiger Shroff is playing the role of Guddu और गणपत, और इसके साथ आपको देखने के लिए मिलेंगे कृति सैनन और जो है साउथ के एक बड़े कलाकार जो है वो यहाँ पे आ, मतलब गुड्डू के पिताजी का किरदार जो है वो प्ले कर रहे हैं, और साथ ही में यहाँ पे अमिताभ बच्चन। अब पहली नेगेटिव जो है, अब आप सोच रहे हैं कि भैया पॉजिटिव पहले बोलना चाहिए, लेकिन सच मानिए तो दोस्तों इसमें पॉजिटिव इतना कम है कि आपको एक, एक बाइनोकुलर लेके ढूंढना पड़ेगा भाई पॉजिटिव इसके अंदर में है क्या। तो देखिए इसकी जो नेगेटिव है वो काफ़ी लंबा चौड़ा लिस्ट है। तो पहला शुरू करते हैं अमिताभ बच्चन का परफॉर्मेंस से। अरे कुछ गलत तो नहीं बोल दे रहा हूँ, क्योंकि अमिताभ बच्चन का परफॉर्मेंस है ही नहीं। जो मैंने ट्रेलर देखने के बाद जो स्पेकुलेशन लगाया था, मेरा पहला वीडियो है, आप जाके दे चेक कर सकते हो। मैंने ये कहा था कि अमिताभ बच्चन को शायद यहाँ पे सिर्फ पोस्टर बॉय बना के यूज़ किया जाएगा, उनका जो वॉइस है सिर्फ उसको इस्तेमाल किया गया है, एक आध सीन में वो दिखे, लेकिन ना किसी से कन्वर्सेशन, ना कोई डायलॉग, कुछ ऐसा कोई इम्पैक्ट ही वो क्रिएट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनका किरदार कुछ है ही नहीं, सिर्फ स्पेशल अपीयरेंस लग रहा है देखने में, और वो भी कुछ कैमियो जैसा नहीं, सिर्फ अपीयर ही किया है उन्होंने बस, और कुछ नहीं है। तो एक बहुत ही निराशाजनक एक मतलब मैं कहूँगा कि मतलब कास्टिंग है अमिताभ बच्चन की इस फिल्म के अंदर में। दूसरा अगर मैं कहूँ कि इस फिल्म के अंदर में सिर्फ आपको जो है अच्छे एक्शन जो हमारे यहाँ पे Tiger Shroff करते हुए आप दिखेंगे, लेकिन वो भी आप अभी बहुत ही रिपीटेटिव हो चुके हैं। उनके सारे मूव्स, उनके सारे तरकीबें जो है वो बहुत ही रिपीटेटिव हो चुके हैं। इवन उनका डांस मूव्स वगैरह जो भी है वो भी काफ़ी रिपीटेटिव सी लगता है, तो वो उसमें उतना खास मज़ा नहीं आएगा। हाँ, देखने में तो ठीक है भाई, ऐसा तो कोई कर नहीं रहा है, ये कुछ अलग ही करता है, लेकिन उसका भी एक पैटर्न बन चुका है, तो इस कारण से आप उसको एंजॉय नहीं कर पाओगे। साथ ही में मैं अगर कहूँ कि इसकी जो कहानी है, देखिए ओवरऑल जो अमीरी गरीबी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो तो सही है, लेकिन उसके अंदर में बीच का जो फाइट है वो बेसिकली फाइट एक एमेचर बॉक्सिंग या किक बॉक्सिंग कुछ भी कह लीजिए उसके ऊपर बेस्ड आउट है, जो दो, इस दुनिया का खेल था जिसको अमीरों ने खरीद लिया है और बेसिकली उसको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बना दिया है, सिर्फ पैसा बनाने का एक रास्ता, एक दरिया। तो वहाँ पे जाके ये बंदा फाइट करता है और वहाँ से फाइट करके वो अपना ग्लोरी को वापस लाता है, यही तो दिखाया जाएगा। लेकिन वो उतना दम कहानी में लग ही नहीं रहा है, इसके डायलॉग्स उतने इंप्रेसिव है ही नहीं। दोनों के बीच के जो संबंध है कृति सैनन और इसका जो मतलब लव इंटरेस्ट जो जैसे ग्रो करता है, जैसे वो एक्सपेंड करता है, वो भी कुछ क्रिएट नहीं होता है। बाप के साथ बेटे का इमोशनल जो रिश्ता है या फिर दादाजी के साथ जो इमोशनल बॉन्डिंग है, वो चीज़ ठीक से डेवलप हो ही नहीं पाती है। और आपको ऐसा प्रिटेंड किया जाता है कि भैया हम तो सिर्फ अभी कहानी शुरू कर रहे हैं, इसके तो चार पांच एपिसोड्स हम लोग लाएंगे, चार पांच तो सीक्वल्स लाएंगे इसके। तो भाई पहला से पहला जो किस्त है वो सबसे इम्पोर्टेंट होना होता है, जहाँ पे आपको समझाना पड़ता है भाई क्यों, why this film is so important. सच मानिए तो दोस्तों बहुत ही डिसअपॉइंटिंग सा मूवी है। हीरो का एंट्री, मैं यार ये ये सारी चीज़ें आज से 20 साल पहले आ, हुआ करती थी, जब हीरो ड्रंकन घर में सोया हुआ है, दोनों लड़की बस एक ही बिस्तर में दो तीन लड़कियां हैं, ये सब बहुत बार हम लोग देख चुके हैं, ये क्लीशे बन चुका है। आज के डेट में हीरो का एंट्री ऐसे नहीं हो सकता है, ये समझना पड़ेगा आपको। कुछ भी आप बना लेते हो, लोग समझते हो कि लोग भाई देख लेंगे टिकट खरीद के, दो सौ साठ दो सौ अस्सी रुपये में टिकट बिक रहे हैं, नवरात्रि के अवसर है, तो कुछ भी लोग आप दे दोगे और लोग खरीद लेंगे, ऐसा नहीं होता है। तो ये that you need to, as a maker you need to understand but why what we are giving. आपका पहला किस्त, पहला इंस्टॉलमेंट इतना वीक अगर बनाओगे तो अगले इंस्टॉलमेंट का तो भाई सोचो ही मत। और सबसे बड़ी बात भाई यहाँ पे जो एंटागनिस्ट है, देखिए उसका तो एक मास्किंग किया हुआ है, आप देखिए वो एक मतलब एक अजीब सा जानवर लेके वो घूमता है जो मशीन से चलता है, शेर जैसा दिखता है, ब्लैक पैंथर जैसा दिखता है, तो ये तो आप देख रहे हो। उसका चेहरा जब रिवील होगा, यार मैं बहुत एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ मुझे दिख जाए जिससे मुझे एक होप मिले कि इसका जो पार्ट टू है उसमें कुछ हो सकता है, भाई वो इतना डिसअपॉइंटिंग था, इतना डिसअपॉइंटिंग था, वो देखने के बाद आपको लगेगा यार पूरा पैसा बेकार हो गया, पूरा पैसा बेकार हो गया। इसमें क्या है, मतलब कौन निकल के आया जिसके साथ आप आगे आगे फाइट करोगे। तो भाई एकदम ही एकदम ही मुझे मतलब वर्कआउट नहीं किया, एकदम ही फिल्म साईफाई के नाम में धोखा दिया जा रहा है। वीएफएक्स घटिया से घटिया। ये मैंने ऑलरेडी जब मैंने ट्रेलर का रिव्यू किया था तभी मैंने बताया था भाई, वो जो मतलब जो वीडियो गेम जैसा जो बनाया गया है ना, डब्ल्यू डब्ल्यू ई का जो रिंग जो बनाया गया है वो इतना बनावटी है, इतना बनावटी है कि भाई उसका जो मतलब ऑडियंस वगैरह है वो भी मतलब वीडियो गेम जैसा ही दिख रहा है देखने में। उसमें कोई लाइव नहीं है, एक बड़ा सा क्राउड सीन भी नहीं शूट किया गया है, सिर्फ कॉपी पेस्ट करके यहाँ का सारी यहाँ का ऑडियंस को दूसरा जगह बिठा के बस वही बनाया गया है। तो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग मूवी है। तो बहुत दिनों से Tiger Shroff इसमें ऊपर काम कर रहे थे, रिलीज़ होने की कगार में थी। बहुत बार फिल्म को मतलब बहुत आ, मतलब आ, क्या बोलते हैं, मार्केटिंग के साथ बहुत सोच समझ के साथ एक डेट फाइनल करके रिलीज़ किया गया, लेकिन एकदम ही वर्क नहीं करने वाला है बॉक्स ऑफिस पे। तो मेरे लिए हाईली नो नो है। आ, ये कम्प्लीटली ट्रैश मूवी है। और अगर आपने देख ऑलरेडी देख लिया है तो मुझे कमेंट में बता सकते हो आपको कैसा लगा, आपका आ, कहना क्या है इसके ऊपर। और अगर इस वीडियो से कुछ भी अगर आप, आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।